लाइफ में हमें अपने आपको जितने वहलू देने चाहिए उतनी हम देती है नहीं जिस चीज को हम पाना चाहते है जो हमें चाहिए होता है वो हम डिजब नहीं करते है ऐसा हमें हमेशा लगता रहता है लाइफ आपको बहुत सारे चांसेज देती है और जब भी आपको मिल स यह आदमी की suicide की स्टोरी है इस स्टोरी को बहुत ही heartbreaking और बहुत ही सई तरीके से construct किया गया है तो चलिए शुरू करते हैं Movie का first time period आता है और 1999 है इस movie में बहुत सारे time period दिखाये गये है और यह back story की तरह अलग अलग पीछले time period आते रहते हैं इस movie में बहुत सारे time period दिखाये गये है और previous time period इसमें आते रहते हैं यह job time period हमें दिखाये गया है यह present का time period है इसमें हमें एक train tunnel से जाती हुई दिखती है यह एक dark tunnel है और इसके दूसरे बाजो में एक light भी है यह insight हमें तेते हुए एक आदमी हमें इस bridge के नीचे पड़ा हुआ दिखता है यही हमारा main character है इसका नाम हम John रखेंगे जौन आकाश की तरफ देख रहा है और इसके आखों में आसु है यह river के पास होता है और बहुत सारे लोग वहाँ party कर रहे होते है डीजी वगरा चला रहे होते है और dance कर रहे होते है उनके पास हो जाता है और dance करने लग जाता है इन मैंसे जो कोज आदनी होते है उब इसे पहचान लेते है उसे नेम से वो पहचानते है ये जो जॉन है ये इनके ही स्कूल का फ्रेंड था इनके आज रियूनियन है इसमें जॉन आया है ये एक बड़ा आद्मी बन चुका है इसलिए इसका congratulations वो करते है उसके life के बारे में ये पूछना चाहते है इनके friend circle का जो एक leader होता है वो John को बेटा कर कहता है कि मैं तुमसे बहुत पहले ही contact करना चाहता था पर तुम्हारा contact करे मुझे मिलनी पाया John बेटता है उसे वो drink देते है और बार-बार ये जो group leader है ये एक ही बात कहरा था है कि मुझे तुम्हें contact करना था पर मैं कर नहीं पाया मैंने बहुत पहले ही तुम्हें contact करना चाहिए था ये सब वो बोल रहा होता है तो John को बुस्ता आ जाता है John कहता है कि पस हुआ ठीक ही तुमने मुझे contact नहीं किया इससे कुछ ज़्यादा फरक नहीं पड़ता सब फ्रेंड्स फिर उसे cheer up करने के लिए डांस के लिए लेकर जाते है John कैरी होके पर गाना गाना चाता है इस गाने के बोल होते है कि क्यों मुझे तुम छोड़कर चली गई दर्थ भरा आये गाना गाता है और बहुत ही चिलना लग जाता है रोने लग जाता है उससे फिर वो माइक ले लेते है इसे शान्त होने के लिए वो बोल रहे होते है पर यह सुनता नहीं जिस रिवर के साइड में होते है एक छोटी सी रिवर होते है इसमें वो चलने लग जाता है जो गाना वो गा रहा था वो अभी भी गा रहा है जिस ब्रीज से ट्रेंड आ रही थी उसी ब्रीज पर ये चड़ जाता है सब फ्रेंड्स इसके लिए वरिड हो जाते है जो ग्रूप लेडर होता है उसके पीछे बागता है उसे हो नीचे निकलने के लिए बोलता है वहाँ से एक train आती है उसके लिए बहुत ही डर जाता है पर यह train John के side से निकल जाती है अब एक group leader बीच के नीचे है और उसे बोल रहा है कि please नीचे उतर जाओ John के जो friend होते हैं वो कहते हैं अब हमें next time period तीन दिन पहले का दिखाय गया है John ने suicide करने के पहले यह चीज हो रही है John अपने गाड़ी में C की यहाँ आता है वहाँ आने पर कुछ लोगों से वो मिलता है यह कुछ गुंडे होते हैं जो इसे गन सेल करते हैं यह फिर इस बीच पर चाय पीता है वहाँ की ओरत उसे कहती है कि कि इतना अच्छा विउ है जो बोट वाले लोग होते हैं इस विउ को दिखाने के लिए उनसे थोड़े से पैसे लेते हैं जो कहती है कि इतने भी जादा वो पैसे नहीं लेते जोन कहता है कि मर मिट जाने इतना ब्यूटिफुल ही स्पोर्ट है यह चाय पीता है पर इसके पास पैसे नहीं होते है उस लेडी को कहता है यह फिर से आकर पैसे दे दूँगा फिर अपने कार में यह बेट जाता है अपनी चाय खतम करता है और जो गन उसने बाइक ही होती है उसे अपने आपको माननी कोशिश करता है पर वो अपने आपको मारनी पाता जोन फिर सिटी में आ जाता है एक आदमी पर वो नजर रखता है यह आदमी जब अपनी बिल्डी में जाता है तो जॉन वहाँ आ जाता है उस पर वो गन चलाने वाला होता है पर यह आदमी जुख जाता है उसे एक गोली नहीं लगती जॉन डर कर वहाँ से भाग जाता है जॉन ने इलीगल अपनी कार पार्क की होती है इसी वाज़े से उसे वाइफ से उसका डिवास हो चुका है उसकी वाइफ उसे पुछती है कि तुम यहाँ क्यों आये हो यह एक्चुल में उसकी लड़की से मिलने आये हुआ होता है पर इसकी वाइफ अब उसे मिलने नहीं देने वाली तोटा कुट्टे का वाइच्छा इन्होंने पाला हुआ होता है तो यह कहता है कि मैं इससे मिलने आया हूँ इस कुट्टे को उससे लाता है उसके वाइफ उसे पुछती है कि क्यों पर इसके पास कुछ भी जवाब नहीं होता तो उसके wife अब दर्वाजा पन कर लेती है रात में बारी शोरी होती है और John अपने घर आ जाता है यह एक जोपड़ी में अब रहे रहा होता है उसका पीछे एक आदमी कर रहा होता है अब इसे उसने ढूंड लिया है और John की पीछे उसके घर में आ जाता है वो कहता है कि तुम्हें ढूंड़ना बहुत ही difficult था John फिर अपनी गन निकालता है वो कहता है किसने बेज जाये तुम्हें यह आदमी कुछ भी बोलने रहा होता फिर वो कहता है यह जो गन मैंने बाई की है मैं अपने आपको मारने वाला था पर मैंने सोचा कि मैं मरने वाला हूँ तो किसी और को भी मेरे साथ लेकर जाओ मैं एक यह आदमी को लेकर जाने वाला था पर मैं अब confused हो चुका हूँ मैं किसको मारू यह मुझे समझ वे ने आ रहा stock broker को जिसने मैंने सारे पैसे ले लिये मेरा फ्रेंड जो मेरे विजनेस के पैसे लेकर भाग गया लोन वाले जो हमेशा मुझे तंग करते रहते थे या मेरी वाइफ और लड़की और तुम यहाँ अब आये हो तुमारा आज का दिन कुछ अच्छा नहीं है उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्यों आये हो वो कहता है क्या तुम सुन्ची को जानते हो जोन पहले समझ नहीं पाता और वो कहता है कि तुम दोनों कपल्स थे यह जो आदमी होता है कि सुन्ची का हस्बन होता है सुन्ची और जॉन का बहुत सालों पहले प्यार था सुन्ची अब बेर पर है और वो मरने वाली है इसी वज़े से उसे अब जॉन को फिर से वापस देखना है सुन्ची के लास्ट विश है इसलिए उसका हस्बंड जॉन को लेने आया हुआ होता है जॉन्ची को देखने के लिए मान जाता है सुन्ची का हस्बंड उसे कुछ कपड़े देता है जब वो हास्पिटल पहुचते है तो सुन्ची के हस्बंड को पता चलता है कि सुन्ची कोमा में चली गई है वो अब किसी से भी बात नहीं कर सकती जॉन्ची के लिए पेपर्मिंट केंडी लाई हुए होती है वो फिर अंदर जाता है वो फिर भी उससे बात करना चाता है वो कहता है यह हमें मिले बहुत साल हो चुके है मैंने तुम्हारे लिए पेपर्मिंट केंडी लाई है क्या तुम्हें याद है जब मैं आर्मे में था तो तुम मुझे ये भेजा करती थी मैं इसे हमेशा समाल कर रखता था ये वही पेपर मिन कैंडी है ये वहाँ आर्मे में अलाउड नहीं था इसी वज़े से मैं ट्रवल में भी आ गया था पर फिर भी मैंने इसे जतन करकर रखा है जॉन फिर रोने लग जाता है और वहाँ से चला जाता है सुन्ची कॉमा में थी पर फिर भी ये सब सुन रही थी उसके आख में आसु आ जाते है जब जॉन नीचे आता है तो सुन्ची का हस्बंड उसे कैमेर देता है वो कहता है सुंचिनी ये तुम्हारे लिए लाया था ये वो तुम्हे ही देना चाहती थी जौन फिर इस कैमेरे को सेल कर देता है रात में हमें जौन रेन के साइड में दिखता है और यहां हो बहुत रोता है यही ये टाइम पिरेट कहतम हो जाता है नेक जोब टाइम पेरेड है, यह 1994 का है, इस टाइम पेरेड में चौन अभी भी अपना बिजनेस चला रहा है, बहुत सारे फोन उसे आ रहे है, यह हमें दिखता है, इस फोन में एक डिरिक्टू का भी फोन होता है, वो किसी का पता करना चाता है, किसी के बारे में जानकरी न निकालना चाहता है वो फिर अपने फरनीजर शॉप पर आता है वह आकर उसके आसिस्टंट भी होती है उसे वो चाय देती है अपने फ्रेंड के साथ वो लांच करने के लिए जाने वाला होता है तो फिर से उसे डिरेक्टू को कॉल आता है डिरेक्टू ने उसकी वाइफ का पता निकाल लिया होता है, उसकी वाइफ पर ही नजर रखना चाहता है, उसके वाइफ जा होती है, वहाँ हो जाता है, और उसका पीछा करता है, इसके वाइफ जो है, इसका चक्कर चल रहा है, इसके वाइफ का नाम हम कीम रखेंगे, जॉन की वाइफ फिर एक आत्मी के साथ उसके घर चले जाती है जौन दरवाजा खटकटा कर अंदर आ जाता है ये सब डरह जाते है और इस आदमी को वो पकड़ लेता है जब ये सब बाहर आते है तो इस आदमी को बहुत मारता है अपने वाइफ से वो बात करता है तो उससे पूशता है कि अब तुम कैसे घर जाने वाली हो वो टैक्सी रहने वाली होती है उसे भी पूछती है कि तुम कब घर आने वाली हो वो कहता है कि मैं आज लेट हो जाऊंगा रात में में घर आऊंगा फिर हमें पता चलता है कि जॉन जब अपनी वाइफ का पीछा कर रहा था और यह बच्चा एक दूसरे के साथ खेलने लग जाते हैं फिर इस बच्चे का पैरेंट आता है जॉन इस बच्चे के पैरेंट को पहचान लेता है जॉन उससे पूछता है कि अब तुम क्या कर रहे हो कैसा चल रहा है यह जो बच्चे को समझ में नहीं आता तो फिर से दो रहाता है यह कोट भी आप याद रखना और यह फिर से मूवे में हमें दिखेगा निग्स दिन जब आता है तो जॉन के जो सब कलिक है इन सब को लंज के लिए उन्होंने इन्वाइट किया होता है यहाँ पर जॉन की असिस्टन भी होती है कीन का जो डॉक होता है यह जॉन को पसंद नहीं आता उसे हो लात मानने लग जाता है कीम अपने डॉक को वज़ा लेती है प्रिवियर सीन में हमने देखा था कि इसी डॉक को वो सहला रहा था वो अपनी वाइफ के साथ जो रिलेशन्शिप थी उसे फिर से पाना जाता था इसी वज़े से वो एक कर रहा था जब यह लंच के लिए बैट थे है तो उसकी वाइफ प्रेयर करने लग जाती है यह प्रेयर करते वक वो रोने लग जाती है वो अब जॉन के साथ नहीं रह सकती इसलिए वो हमें घर से बाहर निगल जो ही दिखती है यह यह टाइम पिरेट खतम हो जाता है और नेक्स टाइम पिरेट हमें दिखाया गया है यह अब 1987 का टाइम है किम जो है वो प्रेइनन्ट है यह हमें दोनों उनके घर में दिखाये गए है और किम वहाँ बैठी हुई होती है और जॉन लंच का रहा होता है किम अपने हेल के बारे में उसे बोल रही होती है वो हस्पिटल जाने वाली है यह भी उससे कहती है जॉन जो होता है कि जॉन अफसें मैंडेट था तब ये चीज़े क्लेर हो जाती है निकसिन में हमें दिखता है कि जॉन एक आदमी को पकड़ने के लिए आया हूँ होता है ये जैसी ही है वो जैसी को लेता है और पुलिस टेशन लेकर आता है जॉन अब इस टाइम पेरेंट में बिजनेसमन नहीं है तो ये पुलिस है जॉन अब जैसी की पुछताज करने के लिए स्टार्ट करतेता है वो उसे बहुत मारता है जैसी का साथी जो होता है उसकी पोजिशन उन्हें पता करनी होती है जैसी कुछ ये बोलनी रहा होता उसे पानी में डूबाते है उसे बहुत ज़्यादा टॉर्चर करते है और फिर ये उसका पता देही दिता है जब रात होती है तो जॉन अपने फ्रेंड्स के साथ एक क्लब में आता है वहाँ गाना खाता है, एंजॉय करता है वहाँ एक लड़की ने उन्हें जॉइन किया होता है ये जो लड़की होती है, ये अंडरेज होती है जॉन फिर उसे धमकाता है, अगर तुम फिर से इस बार में मुझे दिखी तो मैं तुमें जाने नहीं दूँगा ये डर कर वहाँ से भाग जाती है जॉन फिर फिर से हमें पोलीस स्टेशन में जेसी के पास आता है जॉन जेसी को कहता है कि अगर तुमने पहले ही पता दिया होता इतनी तकलिफ तुम नहीं सेते जैसी रो रहा होता है जॉन उसे पुछता है, तुमने अपने डायरे में लिखा है Life is Beautiful क्या तुम सच में मानते हो कि life beautiful है इसके पहरे time period में हमें पता है कि अब John मान चुगा है कि life beautiful है पर इसकी खुद की नहीं ये जैसी की life है जो beautiful है जैसी ने हमने friend का पता दिया था जैस गाव में वो रह रहा है वहाँ से ही सुनची है इस गाव में वो आ जाते और जिस आदमे को उने पकड़ना है उसे पकड़ने के लिए कार में वो रूपते है अब रात हो जाती है तब John की friend से कहते है कल रात भी तुम नहीं सोय थे अब जाओ और जारा सो आओ जाओ और जारा सो कर आओ John फिर निकलता है एक घर के पास वाता है यहाँ एक लेट की दारू बीती हुई घर के बाहर बैठी हुई होती है उसे पुछता है क्या मैं तुम जॉइन कर सकता हूँ यह उसे फिर इन्वाइट कर लेती है उसे पुछती है कि तुम यहाँ क्यू आया हो वो कहता है किसी को ढूणने के लिए आया हूँ वो फिर और भी इंट्रेस्टेट होती है John कहता है कि मेरी जो फिर्स लव थी वो यहाँ रहती थी मैं उसे ढूणने के लिए आया हूँ इस बड़े से शेहर में कि कहा रह रही है यह आप मुझे नहीं पता पर यह जो पारिश है यह वो भी देख रही है और मैं भी देख रहा हूँ एक ही आकाश के नीचे हम है एक ही शेहर में हम है इसका प्रेजेंस मुझे यहाँ मैसुस हो रहा है और इसमें ही मैं खुश हो यह लड़की फिर एमोशनल हो जाती है वो कहे थी कि आज रात के लिए तुम प्रिटेंड करो कि मैं ही वो लड़की हूँ जिससे तुम ढून रहे हो यह दोनों फिर इसके घर में आते है और intimate हो जाते है रात में यह लड़की जॉन से बुशती है अगर तुम सुंची से कुछ भी बात कर सके तो तुम क्या करोगी है जॉन फिर सिर्फ सुंची का नाम लेता है और नाम लेते-लेते ही रोने लग जाता है यह लड़की कहती है कि मुझे exactly पता है कि तुम अब कैसा महसूस कर रहे हो इसका भी heartbreak हो चुका होता है जब सुभा होती है तो John अपने friends के car के पास आता है जिस आदमी को ढूंड रहे थे यह John के पीछे ही चल रहा होता है इसको अब वो पकड लेते है John को फिर से उस लड़की को मिलना होता है इन्होंने decide क्या होता है breakfast के लिए वो फिर से मिलेंगे पर अब उन्होंने जिस आदमी को ने ढूंड ना था उसे ढूंड लिया है John उसके पास जानी पाता यह लड़की river के पास उसका वेटी कर रही है यह हम देखते है यही time period खतम हो जाता है और फिर से पास्ट में 1984 में हम आ जाते है यहां में किम और जॉन दीखते है जिस गली में रहता है वही किम भी रहती है किम को cycle चलान नहीं आता उसे पूछ रही हुथी क्या तुम मुझे सिखाओगे जॉन केता है कि मुझे काम पर जाना है इससे पहले वह किम के रिस्टोरन में आता है उसे किम खाना किलाती है और एक आदमी वहाँ खाना खाने के लिए आता है और किम को टच करता है किम उसे जटक देती है अब जॉन को रिलाइस होता है कि केम को वो पसंद करता है इस वज़े से अपने एक सिन में हमें उसे साइकल केसी चलानी है यह सिखाता हुआ देखता है इस टाइम पेरिड में जॉन ने अभी अभी पुलिस फोर जॉइन की है यह जो सब पुलिस होते है एक आदमी को उसे टाइम करने के लिए बोल रहे है इस आदमी के पास हो जाता है उससे कहता है कि प्लीज जो भी information तुम्हारे पास है वह ज़े दे दो उसे हक करता है पर यह आदमी मानता नहीं तो उसे बहुत वह टाइम करता है जॉन के हाथ अब खराब हो चुके है जॉन वहाँ से बात्रों में जाता है और उसका फ्रेंड उसे आकर बोलता है कि तुम्हारी गर्ल्फरेंड तुम्हें देखने के लिए आई है ये जो लड़की है, ये कीम नहीं होती तो ये सुन्ची है जॉन फिर सुन्ची को रेस्टोरन में लेकर आता है जॉन सुन्ची को पुछता है कि तुमने मुझे कैसे डोड़ना वो कहती है कि मेरे पास तुम्हारी एड्रेस बुक थी तुम्हारे पैरेंस पहले यहां रहा करते थे सुन्ची उससे पुछती है कि तुम पुलिस कैसे बन गए तो उससे कहती है कि तुम जब आर्मे में थे तब तुम्हें मिलने के लिए मैं आई थी पर उन्हें मुझे तुम्हें मिलने नहीं दिया था तो यह पता भी नहीं होगा कि मैं तुम मिलने के लिए आई थी जॉन अभी भी उससे कोज़ भी बात नहीं कर रहा हो था सुनची फिर उससे कहती है कि तुमारे चो फिंगर्स है यह बहुत ही अलग है यह बहुत ही अगली है पर भी मुझे स्वीट लगते है तुम बहुत ही अच्छे आदमी हो जॉन के हाथ हमें अभी-अभी गंदे हो गए है यह दिखाये गया था एस अगारेटर उसके हाथ अब गंदे हो चुके है वो जैसा था ऐसा अब वो नहीं रहा ऐसा उसे लगता है वो अपने हाथ देखता है और कहता है की सही हो तुम सही बात कर रहे हो कीम जब उन दोनों को ड्रींग देने के लिए आथी है तब कीम को हाथ लगाने लगता है वो सुंची को बता रहा हुता है कि अब वो कीम के साथ है सुन्ची फिर uncomfortable हो जाती है उसे camera देती है वो कहती है कि तुम्हें हमेशा से photographer बनना था मैंने बहुत सारे पैसे इकटा करकर तुम्हारे लिए buy किया है वो कहता है जॉन कहता है कि मुझे अब इसकी जरूत नहीं है ये कहकर फिर उसे station में छोड़ने के लिए वो आ जाता है जो camera सुन्ची ने उसके लिए लाया था उसे वो वापस कर देता है जब रात होती है तो John cycle channel लग जाता है वो सरकल में घुम रहा होता है अपने आपको punish कर रहा होता है उसके जो सब friend होते है वो किम के restaurant में बहुत सारी दारू पीर होते है जोन फिर अंदर आता है और सब को control करना चाता है जैसे आर्मी में strictly order follow करते थे उसी तरह से उनको order देना चाता है उन सब को मानने लग जाता है जिस तरह से उसकी life अब mess हो चुकी है इसे वो फिर से ड्रैक में ले जाना चाता है और वो एक करने पारा किम जोन को उसके bedroom में लेकर आती है यह दोलों intimate होने वाले होते है जोन डिस्टब होता है तो उसे कहती कि तुम्हें prayer करना चाहिए किम फिर उसके लिए prayer करती है और उसे भी prayer करनी ही सिखाती है इस सिन में हमें पता चलता है कि जोन ने उससे क्यों शादी की होगी उसके जो life है यह सही से नहीं जा रही किम उसके लिए एक ray of hope है इसी वज़े से उसने उससे शादी की थी यह time period यहीं खतम हो जाता है फिर से past में 1980 हमें दिखाया कया है जोन अब जो है वो army में है और सुन्ची उससे मिलने के लिए आई हुई है वहाँ के जो officers होते है उससे कहते है कि तुम्हें allowed नहीं है यह war zone है तुम किसी से भी मिलनी सकती एक alert जा रही हो जाता है और सब गाड़ी में बैटकर एक जगा पर सब military जा रही होती है सुन्ची बाहर होती है और जोन उससे देखता है अंदर बैटकर उसे वेव वेगरा नहीं करता वो सिर्फ surprise हो जाता है सुन्ची उससे दूर जा रही है यह हमें दिखता है वो city में होते भागते भागते वो train station पर आ जाते है जोन उसके friend की साथ होता है अपने friend को कहता है कि अप में चलने सकता उसके जूते में कुछ पानी है इसी वज़े से वो चलनी बारा उसका friend उसे कहता है कि ऐसा क्या है मैं तुम्हें help करता हूँ उस पानी को निकालने के लिए जब उसका friend शूज निकालता है यह John का blood होता है John को गोली लगए होती है उसका friend फिर help लेने के लिए चला जाता है वो आ एक लड़की आती है John उस पर gun रखता है वो लड़की कहती है कि मैं इस जगा पर first चुकी हूँ मैं यहाँ से जाने वाली थी तभी यहाँ lockdown हो चुका है और यह जंग छट चुकी है John उसे जाने के लिए बोलता है तभी उसके friends वगएरा सब आ जाते है वो हवा में fire करता है और उस लड़की को भाग जाने के लिए केता है वो दो-चार round fire करता है पर उसे चोट लग गई थी इसी वज़े से सही से short fire नहीं हो पाते और उस लड़की को उसने मार दिया है यह उससे realize होता है उसके पास जाता है इसने उसे मार दिया है इसलिए वो रोने लग जाता है इसे इस लड़की में सुन्ची दिखाई दिती है अपने प्यार को ही उसने मार दिया है यह वो realize करता है यह बहुत ही रोने लग जाता है यह scene यहीं खतम हो जाता है और हम फिर से time period में जब मार थे और 1979 में आ जाते है जौन अप college में है और दोस्तों के साथ पिक्निक में आय हुआ है मूवी के first में जिन दोस्तों के साथ हमें वो दिखाया गया था इन्हीं दोस्तों के साथ वो अब यहा है उसे spot पर है जिस spot पर उसने suicide की है यहां में सुन्ची भी दिखाई जाती है जौन उसे बात करने लग जाता है जौन उसे पुछता है क्या तुम्हें नेचर पसन आता है सुन्ची के थी कि हाँ मुझे पसन है जौन उसे पुछता है क्या तुम्हें फूल अच्छे लगते है वो कहती कि हाँ मुझे फूल अच्छे लगते है जॉन उसे कहता है यह मुझे फोटोग्राफर बनना है यह जो नेचर की ब्यूटी है यह मुझे कैप्चर करनी है सुनची इस पर हस्ती है और फिर उसे पेपरमीन कैंडी देती है जॉन उसे पूछता है क्या तुम्हें ये पसन है वो कहती है कि मैं इसकी फैक्टरि में कामरी करते हूँ मैं ट्राय करती हूँ कि मैं इसे पसंद कर पाऊ जॉन फिर इस पॉर्ट को देख रहा हुता है वो सुन्ची से कहता है कि मुझे लग रहा है कि मैं यहाँ अल्डेडी आ चुका हूँ यह जो सब है, यह मैंने पहले देखा है, यह सब मुझे मैसूस हो रहा है सुन्ची उसे कहती है, कि यह तुम्हारा ड्रीम होगा जॉन पूछता है, क्या है यह सच मुच में ड्रीम हो सकता है यह जो सब फ्रेंड्स है, फिर ग्रूप में बेटते है जौन जो गाना गा रहा था कि तुम कैसे चली गई मुझे छोड़ कर कैसे चली गई गाने की लेरिक्स थे यह गाना यह सब फ्रेंड्स मिलकर अब गा रहे है पर एक फैपी टोन में गा रहे है जौन फिर उठ जाता है और यहाँ चलने लग जाता है वो ब्रीच के नीचे फुलों के पास बेटता है उपर देखता है और वहाँ रोने लग जाता है यहाँ कुछ बहुत बुरा होने वाला है यह realization उसे होती है यहाँ हम सोचे तो यह moment जौन के लिए perfect था यहाँ उसे जो भी सब चाहिए था वो एक कर सकता था इसके लिए वो hope भूल था यहाँ उसे पता था यह सब चोड़ कर उसे आर्मी में जाना पड़ेगा इसलिए यहाँ वो रो रहा है इसका जो future है वो uncertain है जो भी उसे चाहिए वो पातो सकता है वो उसे इसकी possibility बहुती कम लग रही है यह सब सोचकर उसके death imagine करता है और यहाँ वो रो रहा है अगर हम फिर से इस movie के जो scenes थे इन्हें एक linear तरीके से फिर से analyze करें तो बहुत सारी चीज़े पता चल सकती है movie का last scene जो था उसमें वो जैसा था वैसे हमें दिखाये गया है उसका एक pure form हमें यहाँ दिखता है पर वो वैसा हो नहीं पाता इससे पहले जो scene है जहाँ सुन्ची उसे मिलने के लिए आती है उसमें उसे मार रहा है उसका जो प्यार था उसे उसने मार डाला है ऐसा उसे दिखता है इससे और एक पहले scene में जब वो अपकीम से मिल चुका है कीम के restaurant में वो खाना अगर रखाता है इस scene में जब उसे सुन्ची मिलने आती है तब वो उसे भी ठुकरा देता है उसके past के साथ उसके जो सब टाइस थे उसने उसे मार दिया है और एक इसके पहले scene में जब कीम इसके बच्चे के साथ brainland थी तब इसने अपने family को ये मार दिया है वो कीम के साथ इतना जूडनी पाता जो उसे attention अपने family को देना चाहिए वो नहीं देता इसी वज़े से इसकी family बरबाद हो चुकी है जब वो पुलिस में था और सुंचे के गाव में फिर से वो अपस आया था तब उसे फिर से एक chance मिला था जो लड़की थी उसके साथ वो रह सकता था वो लड़की भी जॉन को पसंद कर दी थी वो दोनों उस दिन मिल सकते थे पर उसने फिर से उसका जो chance था कि वो फिर से पैर में पढ़ सकता है इसी को उसने मार डाला जब मूवी के फर्स सीन आये थे जब वो गन बाई करता है तो वो सब को मार डाना चाहता था तो स्ट्रॉक बुकर को, बैंक वालो को उसका जो फ्रेंड था, उसको उसके वाइफ को, बच्ची को सब लोग को मार देने वाला था और आखिर में उसने अपने आप को ही मार दिया अगर हम फिर से देखे तो जॉन के पास हमेशा उप्षन था जो बाना जाता था वो हमेशा उसके सामने था पर वो कभी भी उसे रिकगनाईज नहीं कर पाया जो वो कॉलेज में था तो उसे फोटोग्राफी करनी थी पर उसे करने के लिए वो करिश नहीं जुटा वाया उसके अल्टरनेट में वो आर्मी में चला गया जब वो आर्मी में था पर तभी भी उसने ऐसा नहीं किया सुन्ची फेस से उसे मिलने के लिए आई थी पर कीम के साथ फिर वो involved हो गया उसके हाथ गंदे हो चुके है उसका soul अब dirty हो चुके है ऐसा उसे लगता था अब वो सुन्ची को definitely deserve नहीं करता सुन्ची उसे life का और एक chance देखा जाती है उसे camera वो देखा जाती है अगर John decide करता तो अपना passion pursue कर सकता था तभी भी उसने ऐसा नहीं किया जब कीम के साथ उसकी शादी हो गए अगर उसने family को importance दिया हो था तो फिर भी उसकी family कभी तूटती नहीं और जो उसके हालात हो चुके थे वो नहीं हो पाते इसके contrast में उसने violence का way choose किया जब वो movie में बरबाद हो चुका था उसका job उसके पास नहीं है उसकी family उसके पास नहीं है तब सुन्ची का husband उसे फिर से उसका camera देता है वो अपने dream को sale कर देता है अपने friends की reunion में हो जाता है उसके friend उसके लिए बहुत supportive है फिर से वो यादे जी सकता है जो उसके लिए beautiful थी उसे life में support करने वाले जो भी सब उसके friend है वो यहाँ मोजूद है जौन के लिए यह सब care करते है पर यह वो देख नहीं पाता और फिर वो suicide कर लेता है हम जो है अपने आपको हमेशा judge कर दे रहते है हम बुरे है इसलिए हमें यह नहीं करना है यह सब जो है यह बहुत ही गलत है life हमेशा हमें जो भी chance देती है हमारे साथ जो भी अच्छा होने वाला है इसे हमें जकड लेना चाहिए इसलिए sees the moment कहा जाता है जो moment है इसे हमें पकड लेना चाहिए जकड लेना चाहिए और इसका कुछ beautiful बनाना चाहिए life को देखने का एक अलग तरीका यह movie हमें दिखा कर जाती है अगर आपको यह वीडियो पसन आई होगी तो please इस वीडियो को like कर दीजे अगर आपको ऐसे ही बहुत सार एक्स्प्लेशन चाहिए है तो please मेरे चानल को सबस्क्राइब कर दीजे बेल नोटिफेशन आईकोन मी दबा दीजे यहनि कि आपको सब वीडियो मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए धैंक्यू और अब आपने आपका खैल रखिये